हेलो फ्रेंड्स आप सब में से किस किस के घर में छठ पूजा हो रहा है? कमेंट करके ज़रूर बताना। आ, मेरे घर पे तो छठ पूजा नहीं होता है बट छठ पूजा के प्रसाद के लिए वेट ज़रूर करती हूँ। तो आज तो खरना है खीर रोटी और केला खाने का दिन। तो मैं शाम से वेट कर रही थी सोच रही थी कि प्रसाद आज खाने को मिलेगा या नहीं। तो वेट करते करते एक के बाद एक के बाद एक के बाद पाँच घर से प्रसाद आ गया है। तो आज रात का डिनर खरना का प्रसाद खाने वाली हूँ। ये देखिए ऑलरेडी मैं खा चुकी हूँ दो रोटी, <laughs> खीर, केला खा चुकी हूँ। तो ये इतना बच गया है तो मैंने सोचा क्यों ना फिनिश कर लूँ, क्योंकि साल में एक ही बार मिलता है इतना टेस्टी खीर रोटी खाने का मौका। खीर तो वैसे हम लोग के घर में बनते रहता है, कोई भी त्योहार होता है तो खीर हम लोग घर पे ज़रूर बनाते हैं। मैं भी बनाती रहती हूँ क्योंकि मेरे बेटे को खीर खाना पसंद है। बट खरना का प्रसाद जो होता है ना, इसमें कुछ अलग ही बात होता है। तो कभी हमारे घर पे भी हुआ करता था छठ पूजा, हम लोग भी उसमें भाग लेते थे। तो अभी होता नहीं है, बंद है पूजा। तो मिस करती हूँ खरना का प्रसाद। तो चलो आ, इस साल नसीब में था तो इसीलिए पाँच घर से प्रसाद आया। ढेर सारा प्रसाद इकट्ठा हो गया। आधा तो खा चुकी हूँ, आधा बच गया तो आधा लेके बैठी हूँ खाने के लिए। तो सोचा कि चलो आप सबके साथ ये शेयर कर लेती हूँ, पता नहीं आप सबके घर पे भी हो रहा होगा पूजा। आप लोग भी खीर और रोटी का मज़ा ले रहे होंगे। तो आप में से किस किस के घर पे छठ पूजा हो रहा है कमेंट करके ज़रूर बताना। और मुझे ठेकुआ ज़रा भेज देना। <laughs> ठेकुआ भी मुझे खाने में बहुत अच्छा लगता है। पता है कभी जब छोटी थी ना तो उस समय आ, जो अर्घ देने जाते सुबह घाट पे जाके खड़ी रहती थी। पूजा हो जाने के बाद ना आ, ऐसे आंचल फैला के प्रसाद मांगती थी। तो फिर ठेकुआ मिलता था, केला मिलता था, वो सब दिन याद आता है कि अभी तो नहीं जाती हूँ ऐसे तो ऐसे प्रसाद मांगने के लिए जाया करती थी बचपन में। तो अभी पाँच घर से खरना का प्रसाद आया मतलब पाँचों घर से ठेकुआ भी आने वाला है बहुत सारा। तो आप में से किस किस के घर में छठ पूजा हो रहा है, पार्सल कर देना मुझे ठेकुआ, <laughs> क्योंकि मुझे बहुत पसंद है ठेकुआ। और खास्ते वाला ठेकुआ, ऐसा नहीं वो आटे वाला रोटी रोटी के जैसा खाने लगेगा वो वाला नहीं, खास्ता जो बनता है ना बिस्किट के जैसा ठेकुआ, वो मुझे बहुत पसंद है।
मुझे भी बनाना आता है बट पूजा का ठेकुआ तो उसकी बात ही कुछ अलग होती है। तो चलो आप सब में से किस किस के घर में छठ पूजा हो रहा है कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आप सबको छठ पूजा की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। जय छठी मैया।